आप सभी को दिल्ली वाली आंटी का नमस्कार, आज मैं आपको गिरिंटी बनानी बताती हूँ, मैंने गिरिंटी के लिए एक कपानी रख दिया है, अक्सर सभी को गिरिंटी बनानी आती है, लेकिन आज भी कुछ लोग ऐसे हैं, जिनको गिरिंटी बनानी नहीं आती है, उनी के लिए मैं ये वीडियो बना ला रहे हो गिरींटी साधरन सी बाते आसानी से बन जाती है कोई दिक्कत नहीं है हैसमें बना दें छोटी एक तोर्षाय समस्च मैंने गिरींटी डाल दिये आप इसमें कोईसेभी गिरिंडी ड़ शकते हैं, पेकित ़ाली थाल सकते हैं और खुली ड़ शकते हैं, यह बहुत फाइरमध होती है, अब मैं इसमें थोड़ासा अधरग ढाल देए हूं, थोड़ा स्वाग। छॉड़ा स्वारची नहीं ठेस्ट के लिए इसमें और सभरतियों मैं इसको अब देती हूं यह शर्डियों में बहुत थी होती है और सेहत के लिए भी बहुत फायदा मनना आंखों के लिए बालों के लिए और चेहरे पर गिलो भी आता है, स्वर्दियों में गरम-गरम पीते हैं, तो बहुत अच्छी लगती है, आप जरूर एक-दो कप दिन में जरूर पी हैं, तो ये ग्रीन टी वजन भी कम करती है, जिनका वेव जादे हैं, उनके लिए तो ये औरती का काम करती है, इसलिए मेरी आप लोग ग्रीन टी जरूर पीएं, आपके लिए बहुत फाइज़ान दोगी, धिरे-धिरे दो मिनट तक इसको इसको इसपे रखना है, अब इसमें उबाला रहा है, अब हमारी ग्रीन टी तयार है, अब हम इसको कप में डाल रहे हैं, आब ये हमारी ग्रीन टी पीने के लिए तयार है, आप इसको सुबह को पीएं, रात को पीएं तो बहुत अच्छी रहती है, और खाने के बाद आप पीएंगे, तो इससे हमारी पार्चन सक्ती भी बर्या रहेगी, यदि मेरी वीडियो आपको पसंद आयो, तो लाई तो शेर करना, और मेरी चैनल को जोइन क करना, और युवाण